नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सूरज, आप देख रहे हैं SKTek यूट्यूब channel. आज के video में हम लोग compare करेंगे Vivo T two five G smartphone versus Realme G T Neo three T five G. सबसे पहले प्राइस का बात करते हैं तो vivo का जो प्राइस है वो अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा छः जी बी रैम प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज प्लस इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का आता है, जिसमें आपको मिल जाएगा आठ जी बी रैम प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज। वहीं अगर Realme G T Neo three T five G का बात करें तो इसका जो प्राइस है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे से स्टार्ट होता है और इसमें आपको मिल जाएगा छः जी बी रैम प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज। वहीं इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिलेगा और इसमें आपको आठ जी बी रैम प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगा। और इसमें एक तीसरा वेरिएंट भी है जिसका प्राइस है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसमें आपको आठ जी बी रैम प्लस दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगा। smartphone के बिल्ड का अगर बात करें तो Vivo T two five G का जो थिकनेस है वो सेवन पॉइंट एट एम एम का थिकनेस है, वेट इसका वन सेवेंटी टू ग्राम है, हाइब्रिड डुअल सिम के साथ में आता है और इसमें फिंगरप्रिंट जो है वो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है। वहीं realme का अगर बात करें तो इसका जो थिकनेस है वो एट पॉइंट सेवन एम एम का थिकनेस है, वन नाइन्टी फाइव ग्राम का वेट है और ये डुअल सिम के साथ में आता है। और इसका जो डिस फिंगरप्रिंट है वो under display optical fingerprint scanner इसमें आपको मिल जाएगा। डिस्प्ले का अगर बात करें तो Vivo T two five G का जो डिस्प्ले है वो सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंचेस का full H D plus AMOLED display है, जिसमें आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, H D R ten plus का सपोर्ट है और इसका जो पीक ब्राइटनेस है वो थर्टीन हंड्रेड नीट्स का पीक ब्राइटनेस है। वहीं Realme G T Neo three T का जो डिस्प्ले है वो सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंचेस का डिस्प्ले है, ये भी एमोलेड डिस्प्ले है, यहाँ भी आपको H D R ten plus का सपोर्ट मिल जा रहा है, full H D plus display है, लेकिन इसका जो रिफ्रेश रेट है वो vivo से थोड़ा सा ज़्यादा है, यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा और इसका भी जो पीक ब्राइटनेस है वो थर्टीन हंड्रेड नीट्स का पीक ब्राइटनेस है। साथ ही इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी मिल जा रहा है। यानी डिस्प्ले दोनों का तो लगभग सेम है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है realme का डिस्प्ले। कैमरा का अगर बात करें तो Vivo T two five G में डुअल कैमरा सेटअप आपको मिल जाएगा, जो कि 64 मेगापिक्सल का ओ I S camera है मेन कैमरा, जिसमें आप ten eighty P thirty F P S का video आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। और दूसरा जो कैमरा है वो दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है, जिसके बारे में ज़्यादा क्या बात किया जाए। सेल्फी कैमरा इसमें जो है वो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको मिल जाएगा। और अगर Realme GT Neo 3T का कैमरा का बात करें तो यहाँ भी आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर OIS आपको नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको EIS मिलेगा। प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल रहा है, प्लस 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा मिल रहा है, यानी कि यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा। साथ ही video रिकॉर्डिंग का अगर बात करें तो यहाँ पर आप 4K video record कर सकते हैं 60 FPS में और 30 FPS में, और 1080p video record कर सकते हैं 120 FPS में, 60 FPS में और 30 FPS में। और अगर 720p video आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको 240 FPS का भी सपोर्ट मिल जाएगा। और इसका जो सेल्फी कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। प्रोसेसर का बात करें तो vivo T2 5G में आपको Qualcomm Snapdragon 695 octa core processor जो कि 6 नैनोमीटर का प्रोसेसर है वो मिल जाता है, और इसका अंतुतु स्कोर जो है वो 4 लाख के आसपास का है। वहीं अगर परफॉर्मेंस का बात realme में देखा जाए तो realme का जो प्रोसेसर है वो Qualcomm Snapdragon 870 का प्रोसेसर है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 7 नैनोमीटर का है, और इसका जो अंतुतु स्कोर है वो 7 लाख से ऊपर है। यानी कि प्रोसेसर के मामले में realme Vivo T2 5G से काफ़ी ज़्यादा आगे है। और इसका जो स्टोरेज टाइप है वो भी UFS 3.1 का स्टोरेज है, यानी कि ज़्यादा फास्ट है। सॉफ्टवेयर का अगर बात करें तो vivo T2 जो है ये लेटेस्ट android 13 के साथ में आता है, और OS जो है इसमें फन टच OS आपको मिल जाएगा। और realme का अगर बात करें तो ये android 12 के साथ में आता है, लेकिन ये अपग्रेडेबल है android 13 में, और इसका जो OS है वो Realme UI 3.0 OS आपको मिल जाएगा। बैटरी का अगर बात करें तो vivo में 4500 mAh का बैटरी है, जिसमें आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा 44 वाट का। वहीं अगर realme का बात करें तो इसमें 5000 mAh का बैटरी है, और इसका जो फास्ट चार्जिंग है वो 80 वाट का फास्ट चार्जिंग है, यानी कि बैटरी के मामले में भी realme vivo से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर कैपेसिटी भी ज़्यादा मिल रहा है, प्लस फास्ट चार्जिंग भी ज़्यादा अच्छा है। तो ऑल ओवर अगर बात करें तो डिस्प्ले दोनों का तो लगभग सेम है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है realme का डिस्प्ले। कैमरा में देखिए OIS आपको मिल रहा है vivo में, जो कि एक प्लस पॉइंट है, लेकिन आपको EIS realme में भी मिल जा रहा है, तो स्मूथनेस जो है video का वो आपको realme में भी मिल जाएगा, लेकिन realme में जो मिल रहा है वो vivo में आपको नहीं मिल रहा है। यानी कि realme में आप video रिकॉर्डिंग 4K में कर सकते हैं, वो भी 60 FPS में, जबकि vivo में आप सिर्फ 1080p में ही video रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, वो भी 30 FPS में।
तो video रिकॉर्डिंग के मामले में अगर देखा जाए तो realme का जो कैमरा है वो बहुत ज़्यादा आगे है vivo से। तो यहाँ पर कैमरा में मेरे ख्याल से क्लियर विनर है realme का कैमरा, क्योंकि यहाँ पर आप video रिकॉर्डिंग का बहुत ज़्यादा ऑप्शन आपको मिल रहा है, स्लो मोशन का भी ऑप्शन मिल रहा है और सेल्फी कैमरा तो खैर दोनों का बराबर है। वहीं अगर परफॉर्मेंस का बात करें तो क्लियर विनर है Realme GT Neo 3T, क्योंकि कोई यहाँ पर कंपैरिजन ही नहीं है। सात लाख अंतुतु स्कोर और चार लाख, तीन लाख का ज़्यादा स्कोर है। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस आपको realme में मिल जाएगा vivo के मुकाबले। सॉफ्टवेयर का बात करें तो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर आपको vivo में मिल जाएगा, लेकिन realme का जो सॉफ्टवेयर है वो भी अपग्रेडेबल है। तो सॉफ्टवेयर में ऐसा नहीं कह सकते कि realme का सॉफ्टवेयर ख़राब है। हाँ, लेकिन अगर लेटेस्ट देखा जाए तो vivo का सॉफ्टवेयर ज़्यादा अच्छा है, तो यहाँ पर vivo का सॉफ्टवेयर ज़्यादा बढ़िया रहेगा realme से। बैटरी और फास्ट चार्जिंग का बात करें तो क्लियर विनर है यहाँ पर realme, क्योंकि बैटरी कैपेसिटी भी realme का ज़्यादा है और फास्ट चार्जिंग भी realme का ज़्यादा है। रैम प्लस स्टोरेज का बात करें तो रैम दोनों में L P D D R four X का रैम है और लेकिन स्टोरेज जो है वो realme का ज़्यादा फास्ट है, क्योंकि यहाँ पर U F S three point one का स्टोरेज मिलता है। वहीं vivo का जो स्टोरेज है वो U F S two point two का स्टोरेज है। तो कंक्लूज़न ये निकलता है कि Vivo T two five G और Realme G T Neo three T five G में अगर compare किया जाए तो realme ज़्यादा बढ़िया है vivo से, ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देगा, ज़्यादा बढ़िया video रिकॉर्डिंग कर सकता है और बैटरी कैपेसिटी, फास्ट चार्जिंग ये सारा चीज़ ज़्यादा है और फास्ट है mobile, काफ़ी पावरफुल है। तो क्लियर विनर है यहाँ पर Realme G T Neo three T five G smartphone. मेरा तो रिकमेंडेशन यही रहेगा कि अगर इन दोनों में आप देख रहे हैं तो आपको realme के साथ ही जाना चाहिए, क्योंकि इस प्राइस रेंज में जो आपको realme में मिल जा रहा है वो इस प्राइस रेंज में तो अभी किसी भी smartphone में नहीं मिल रहा है। तो ये था हमारा comparison Vivo T two five G versus Realme G T Neo three T five G smartphone का। आपको ये कंपैरिजन कैसा लगा, कौन सा smartphone आपको ज़्यादा अच्छा लगा और क्यों लगा, comment करके बताइए। और video अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और channel सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार।